मॉर्निंग चिल्ड्रेन आज हम सब कुछ बेसिक थिंग्स के बारे में जानेंगे। बेसिक थिंग्स किसको बोलते हैं? बेसिक थिंग्स वैसे चीज़ों को जो हम डेली वेज में यूज़ करते हैं या फिर अपने आसपास देखते हैं, ठीक है? तो चलो स्टार्ट करते हैं। Let's start. First में आपके स्क्रीन में क्या दिया हुआ है? किस चीज़ का पिक्चर है? यस, साबुन का। तो साबुन को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? आप सब घर में बोलते हो साबुन साबुन, बट इंग्लिश में से क्या बोलते हैं? इंग्लिश में इंग्लिश में साबुन को सोप बोलते हैं। आप सब जब बाथरूम में नहाने जाते हो, बात करने जाते हो ना, तो अपने बॉडी को क्लीन करने के लिए क्या चीज़ से नहाते हो? साबुन से नहाते हो ना? साबुन को रब कर करके अपने बॉडी को क्लीन करते हो ना, तो साबुन को इंग्लिश में सोप बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सोप। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है? हिंदी में बोलते हैं इसे बाल्टी, और इंग्लिश में इसे क्या बोलते हैं? मैंने आपको बहुत बार बताया है। यस, बकेट। बाल्टी को इंग्लिश में बकेट बोलते हैं, जो आपके बाथरूम में भी होगा और किचन में भी होगा। आप सब इसी में ना वाटर भरकर नहाते हो, बाथरूम में बाल्टी में पानी स्टोर करते हो ना, वाटर स्टोर करते हो ना, और उससे फिर मग से लेकर नहाते हो ना, मस्ती करते हो ना। और मम्मा अपने किचन में इसमें पानी भर के रखती हैं खाना बनाने के लिए। तो बाल्टी को क्या बोलते हैं? बकेट। ओके, तो अब से आप लोग बाल्टी को क्या बोलोगे? बकेट। चलो नेक्स्ट क्या है? यस, फैन। बट ये कौन सा फैन है? एक जो टेबल पे रहता है, आपके घर में भी टेबल पे होता है ना रखा हुआ, उसको बोलते हैं टेबल फैन। और ये सीलिंग पे होता है, इसलिए उसको बोलते हैं सीलिंग फैन। ऐसे हम सब इसको पंखा बोलते हो। हिंदी में क्या बोलते हैं? पंखा। और इंग्लिश में इसे क्या बोलते हैं? फैन। क्या बोलोगे? फैन। तो पंखा को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? फैन। आपके घर में है ना फैन? और फैन आप कब चलाते हो? यस, जब हमें गर्मी लगती है, जब हम बेचैन हो जाते हैं गर्मी से, तो अपने आप को क्या करते हैं? बेचैनी से बचाने के लिए, गर्मी से बचाने के लिए हम सब फैन के नीचे बैठ जाते हैं। बैठ जाते हैं ना, ताकि हमें हवा लगे और हमें राहत मिले। तो पंखा को क्या बोलते हैं? बोलो बोलो। यस, पंखा को बोलते हैं फैन। चलो, आपके घर में है ना फैन? आपके रूम में? गुड। चलो नेक्स्ट क्या है?
शू। शू किसको बोलते हैं? शू बोलते हैं जूता को। आपके पास है ना बहुत सारे शूज़ होंगे, बहुत सारे हैं ना शूज़ आपके घर में। आपके स्कूल में ब्लैक कलर की शूज़ होंगी जो आप पहन के आते थे। आप जब पार्टी फंक्शन में जाते हो तो भी बहुत अच्छे अच्छे आपके पास सुंदर सुंदर शूज़ होंगे। तो जूता को क्या बोलते हैं? शूज़। चलो नेक्स्ट। यस, छाता। आपके जैसा है ना प्यारा प्यारा क्यूट क्यूट सा छाता को क्या बोलते हैं? अम्ब्रेला। छाता को क्या बोलते हैं? अम्ब्रेला। और अम्ब्रेला हम सब कब यूज करते हैं? यस, बारिश में और धूप में। जब कभी भी बारिश होने लगती है अचानक से, या फिर अभी बारिश का मौसम भी है ना, अभी बारिश का मौसम, तो हम अगर बारिश के मौसम में ऐसे ही निकलेंगे तो हम भीग जाएंगे। तो हमें बारिश से बचने के लिए क्या यूज़ करते हैं? हम बारिश से बचने के लिए क्या यूज़ करते हैं? अम्ब्रेला। ओके, और रेनकोट भी यूज़ करते हैं। और जब तेज़ धूप होती है, जब हमें धूप लगती है तो भी हम सब अम्ब्रेला का यूज़ करते हैं। बारिश और धूप से बचने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं? अम्ब्रेला। अम्ब्रेला को क्या बोलते हैं? अम्ब्रेला को बोलते हैं छाता। चलो नेक्स्ट। हम्म, आ गया मुंह में पानी, मेरे को भी आ गया। अचार। क्या चीज़ का है अचार? आम का। आपकी मम्मा भी बनाती है ना आम का अचार घर में। पर अचार को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? अचार को इंग्लिश में बोलते हैं पिकल। क्या बोलते हैं? पिकल। और ये मैंगो पिकल है। आम के अचार को क्या बोलते हैं? Mango pickle. तो अचार को क्या बोलोगे? पिकल। कभी कभी आपको मम्मा देती है ना राइस वेजिटेबल के साथ खाने के लिए अचार, हम्म, खट्टे मीठे होते हैं, होते हैं ना। तो अचार को क्या बोलते हैं? अचार को बोलते हैं पिकल। तो अब से अचार को क्या बोलोगे? पिकल। चलो नेक्स्ट, चीनी। सब खाते हो ना आप लोग, वो चीनी वाले राइम्स भी सुने हो ना poem? Johnny Johnny yes papa, eating sugar no papa. Sugar किसको बोलते हैं? चीनी को। शुगर किसको बोलते हैं? चीनी को। आपको मम्मा जब मिल्क देती है ना, ड्रिंक करने के लिए देती है ना मिल्क, तो उसमें बॉर्नवीटा या बूस्ट देती है ना, और पिंच ऑफ शुगर भी डाल देती है। तो चीनी को क्या बोलते हैं? शुगर। तो अब से आप लोग क्या बोलोगे चीनी को? शुगर। ओके, चलो नेक्स्ट। ये क्या है? ये है नमक।
खाने का स्वाद बढ़ाता है नमक। मम्मा जब कोई भी सब्जियां बनाती है ना, बहुत सारी सब्जियां बनाती है मम्मा, आलू की, पटैटो की बनाती है, ब्रिंजल की बनाती है, कैबेज की बनाती है, कॉलीफ्लावर बनाती है ना, सारी सब्जियां बनाती है ना। तो सब्जियों में क्या डालती है? सब्जी जब मम्मा बनाती है वेजिटेबल तो नमक डालती है ना। नमक नहीं डालेंगी, सॉल्ट नहीं डालेंगी तो खाने का स्वाद भी नहीं आएगा, नहीं ना आएगा, फीका फीका लगेगा। तो नमक को क्या बोलते हैं? सॉल्ट। क्या बोलते हैं? सॉल्ट। तो आप अब से आप लोग नमक को क्या बोलोगे? सॉल्ट। चलो याद रहेगा ना, नमक को क्या बोलते हैं? सॉल्ट। चलो नेक्स्ट। यस, घड़ी घड़ी मुझे भी मालूम है आप घड़ी घड़ी बोल रहे हो, पर घड़ी को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? क्लॉक। घड़ी को क्या बोलते हैं? क्लॉक। आपके घर में भी होगा, होगा ना, दीवार पे टंगी हुई, हैंग की हुई रहती है ना। दीवार को क्या बोलते हैं? वॉल। और जो घड़ी दीवार पे टंगी होती है, हैंग की होती है, उसको बोलते हैं वॉल क्लॉक। क्या बोलते हैं? Wall clock. और वॉल घड़ी से आप लोग क्या करते हो? घड़ी हमें क्या करती है? घड़ी हमें टाइम बताती है, टाइम शो करती है ना। पापा टाइम से ऑफिस जाते हैं ना देखकर, तो घड़ी क्या करती है? टाइम बताती है। ओके, तो घड़ी को क्या बोलते हैं? क्लॉक। और जो दीवार पे टंगी होती है घड़ी, उसे बोलते हैं वॉल क्लॉक। याद रहेगा ना। चलो नेक्स्ट, ये क्या है? सरसों का तेल, मस्टर्ड ऑयल। मस्टर्ड ऑयल किसको बोलते हैं? सरसों के तेल को। अब मस्टर्ड किसको बोलते हैं? सरसों के सीड को, बीज को। मस्टर्ड, सरसों का तेल जो है किससे बनता है मालूम है आप सबको? सरसों का तेल जो है वो मस्टर्ड सीड से, यानी कि सरसों के दाने से सरसों तेल बनता है, इसलिए इसे मस्टर्ड ऑयल बोलते हैं। सरसों तेल में क्या होता है? यस, खाना बनाती है ना मम्मा सरसों के तेल में, तो सरसों के तेल को क्या बोलते हैं? मस्टर्ड ऑयल। क्या बोलोगे? Mustard oil. चलो नेक्स्ट, यस, मक्खन है। आप सब ब्रेड में लगाते हो, स्प्रेड करते हो ना, मम्मा आपको बटर लगा के देती है ना, बटर लगा के देती है ना ब्रेड में। तो मक्खन को क्या बोलते हैं? ब्रे मक्खन को क्या बोलते हैं? बटर। मक्खन को क्या बोलते हैं? बटर, जो कि मम्मा आपको ब्रेड में लगा देती हैं, कभी-कभी आपकी चपाती में भी लगा देती हैं, रोटी में लगा देती है ना। आपको बटर खाना पसंद है? आपको पता है बटर सबसे ज़्यादा किसको खाना पसंद है? भगवान कृष्ण को। वो बहुत माखन चुरा चुरा कर खाते थे बचपन में, क्योंकि उन्हें बहुत माखन पसंद था। और मक्खन को क्या बोलते हैं इंग्लिश में? बटर। चलो नेक्स्ट, रोटी। ये तो मुझे भी पता है ये रोटी है, बट रोटी को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? रोटी को इंग्लिश में बोलते हैं चपाती। क्या बोलते हैं इंग्लिश में? चपाती। आपको मम्मा देती है ना चपाती खाने को? आप सब खाते हो ना, ब्रेकफास्ट में भी खाते हो, कभी-कभी लंच में भी खाते हो, डिनर में भी खाते हो, खाते हो ना? मम्मा आपको देती थी जब आप स्कूल आते थे तो टिफिन में भी मम्मा देती थी, चपाती देती थी ना। तो रोटी को क्या बोलते हैं? चपाती। चलो नेक्स्ट, ये क्या है? ब्रश। मालूम है मुझे भी ब्रश है, पर कौन सा ब्रश है? ब्रश बहुत तरह तरह के होते हैं। शू जो आप लोग पॉलिश करते हो ना, शूज ब्रश भी होते हैं पॉलिश करने के लिए, शूज़ को पॉलिश करने के लिए। पर ये कौन सा ब्रश है? यस, इसे बोलते हैं, इसे बोलते हैं टूथ ब्रश, क्योंकि ये टीथ को क्लीन करता है, हमारे दांतों को क्लीन करता है, दांतों की सफाई होती है, इसीलिए इसे क्या बोलते हैं? टूथ ब्रश। आप सब मॉर्निंग में सब अपने अपने टीथ को क्लीन करते हो ना टूथ ब्रश से? वेरी गुड। चलो, तो ब्रश को क्या बोलते हैं? टूथ ब्रश। ये क्या है? पेस्ट। यस, अब टूथब्रश तो सिर्फ ऐसे ही दांतों में नहीं ना रब करोगे, आप सब पेस्ट लगाते हो ना, तो कौन सा पेस्ट? टूथपेस्ट। यस, दांतों में कौन सा टूथपेस्ट लगता है, तभी तो हमारे दांत क्लीन होते हैं। टीथ को क्लीन करते हैं टूथपेस्ट लगाकर, टूथब्रश से हम लोग अपने दांतों को, अपने टीथ को क्लीन करते हैं। तो ये क्या है बोलो? यस, टूथपेस्ट। चलो, ये क्या है? कोकोनट ऑयल। नारियल के तेल को क्या बोलते हैं? कोकोनट ऑयल। नारियल के तेल को क्या बोलते हैं? Coconut oil. आप सब बाल में लगाते हो ना, कौन सा तेल लगाते हो? बहुत लोग आंवला तेल लगाते हैं, कोई कोई कोकोनट ऑयल लगाते हैं, कोई कोई बच्चे मस्टर्ड ऑयल भी लगाते हैं। आप सब कौन सा ऑयल अपने सर पे लगाते हो, अपने बालों में, हेयर में? Coconut oil, good. चलो नेक्स्ट क्या है? Hair oil. Hair oil किसको बोलते हैं जी? आ, बाल में जो हम लोग अपने बालों में लगाते हैं, बाल में आप लोग तेल लगाते हो ना। जैसे हमें भूख लगती है तो हम सब खाना खाते हैं, अपने बॉडी को स्ट्रांग करने के लिए हम लोग खाना खाते हैं, फ्रूट्स खाते हैं, वेजिटेबल्स खाते हैं ना। वैसे ही अपने बालों को स्ट्रांग रखने के लिए हमें बालों को भी क्या लगाना चाहिए? ऑयल लगाना चाहिए, तभी तो वो मजबूत होंगे ना, नहीं तो बहुत जल्दी झड़ने लगेंगे, कमज़ोर हो जाएंगे। तो हम लोग हेयर जो बाल में अपने हेयर में लगाते हैं, बालों में जो तेल लगाते हैं उसे क्या बोलते हैं? हेयर ऑयल। क्या बोलते हैं? Hair oil. चलो नेक्स्ट, ये क्या है? कंघी। वेरी गुड बट इंग्लिश में क्या बोलते हैं? कोम्ब। अपने बालों को आप लोग संवारते हो ना? संवारते हो ना, झाड़ते हो ना? आप लोग बोलते हो अच्छे से हम लोग अच्छे से बाल को संवार लूँ तो किसे संवारते हो? कोम्ब से। कंघी को क्या बोलते हैं? कोम्ब। चलो, ये क्या है? तौलिया। हाँ, बट इंग्लिश में क्या बोलते हैं? इंग्लिश में तौलिया को टॉवेल बोलते हैं या टाल भी बोलते हैं। आप सब जब बाथरूम में नहाने जाते हो तो अपने बॉडी को वाइप करते हो ना, पोंछते हो ना, तो क्या चीज़ से पोंछते हो, वाइप करते हो? टॉवेल से, ओके। और टाल भी बोलते हैं। तो आज से आप लोग तौलिया तौलिया नहीं बोलोगे, क्या बोलोगे? टाल बोलोगे या फिर टॉवेल, ओके। चलो फिर से एक बार और रिपीट करूं। ये क्या है? तौलिया को बोलते हैं टाल। कंघी को क्या बोलते हैं? कॉम। बालों में जो तेल लगाते हैं उसको क्या बोलते हैं? Hair oil. ये क्या है? कोकोनट ऑयल, नारियल के तेल को बोलते हैं। ये क्या है? टूथपेस्ट, जो हम अपने दांतों में लगाते हैं, क्लीन करते हैं ना अपने दांतों को, टीथ को। टूथब्रश, क्या है ये? टूथब्रश। रोटी को क्या बोलते हैं? चपाती। मक्खन को क्या बोलते हैं? बटर। सरसों के तेल को क्या बोलते हैं? Mustard oil. घड़ी को क्या बोलते हैं? क्लॉक। नमक को क्या बोलते हैं? सॉल्ट। चीनी को क्या बोलते हैं? शुगर। अचार को क्या बोलते हैं? पिकल। छाता को क्या बोलते हैं? अम्ब्रेला। जूता को क्या बोलते हैं? शू। पंखा को क्या बोलते हैं? फैन। बाल्टी को क्या बोलते हैं? बकेट। और साबुन को क्या बोलते हैं? सोप। आज मैंने कुछ आपको बेसिक थिंग्स सिखाया, ओके। ये वीडियो आपको कैसा लगा आप सब बताओगे, ओके। और ये सबको लर्न भी करोगे। Tata, bye bye and take care.